ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
Sri Chaitanya Charitamrita अंत लीला चैप्टर छः प्रयास संख्या थ्री ट्वेंटी थ्री। आर ग्रास लईते स्वरूप हाथे ते धरीला, तब योग्य नहे बलि बले काड़ी नीला। जब Sri Chaitanya Mahaprabhu दूसरा ग्रास उठा रहे थे तब स्वरूप दामोदर ने उनका हाथ पकड़ लिया और बोले, यह आपके योग्य नहीं है। इस तरह उन्होंने उस भोजन को बलपूर्वक ले लिया। ये ठीक वैसे ही है जैसे कि भगवान जब सुदामा से सूखे चिप्ड राइस ले रहे थे तो रुक्मिणी जी ने उनका हाथ रोक लिया कि ये आपके योग्य नहीं है। तो इसी तरह से यहाँ पर हम देखते हैं कि भगवान सड़े हुए चावल जो रघुनाथ और दामोदर जिसका आनंद ले रहे थे वही ले रहे थे, लेकिन उनका हाथ रोक दिया क्या? क्योंकि भक्त यही चाहता है कि भगवान को बेस्ट चीज मिले। तो दोनों में एक स्पर्धा है। भक्त चाहते हैं भगवान को सारी चीज़ें मिले, उनको सुख मिले, और भक्त और भगवान चाहते हैं कि उनके भक्त को ऐसा मिले। भगवान सर्वेंट बनने को तैयार हो जाते हैं, लेकिन फिर भी कई सारी जीवात्मा ऐसे हैं जो सर्वेंट बनने को तैयार नहीं है, जो भोगी बनना चाहती हैं, सेल्फ सेंटर्ड लाइफ जीना चाहते हैं। प्रभु बले नीति नीति नाना प्रसाद खाई, एछे स्वाद आर कौन प्रसाद न पाई। चैतन्य महाप्रभु ने कहा, मैं हर रोज अनेक तरह का प्रसाद पाता हूँ, किंतु ऐसा उत्तम प्रसाद नहीं पाया जैसा कि रघुनाथ खा रहा है। हुँ? तो इसलिए जो हमारी संतुष्टि है वो मन में होती है वास्तव में। हुँ? हम कई बार समझाते हैं अपनी क्लासेस में कि माना आपके सामने बहुत सारे व्यंजन पड़े हैं और आपको ज़बरदस्त भूख लगी है, आप फास्ट कर रहे थे, लेकिन अचानक से कोई ज़बरदस्त बैड न्यूज़ आ जाती है फ़ोन पे, उसके बाद आपका उस खाने का रस समाप्त हो जाता है, जबकि खाना भी वही है, जीभ भी वही है, हुँ? क्योंकि मन में ऐसे विचार आ गए। इसलिए संसार में सब लोग प्रसन्न करने का प्रयास कर रहे हैं अपने आप को, अपनी बॉडी को सुख देके, लेकिन it is not about body, it is a mind. हाँ, ये माइंड है जो बड़ा चंचल है, जो एक जगह पे संतुष्ट नहीं रह पाता है जब तक इसको भगवान के चरणारविंद में ना लगाया जाए। भजऊं रे मन श्री नंदनंद अभय चरणारविंद। तो जब तक ये मन उनके चरणों में नहीं लगता है तब तक ये विचलित रहता है, इधर उधर इधर उधर, और वहां पे जाकर ये अटक जाता है, तब ये संतुष्ट हो जाता है। फिर इसको कोई व्यंजन खाने की जरूरत नहीं पड़ती है जीवन में। आ, मेरे पास बोलने के लिए कोई नहीं है, मुझे प्यार करने वाला कोई नहीं है, आ, कोई नहीं है जो मेरे से दो मिनट बात कर पाए। बहुत सारे डिप्रेशन के केस हैं संसार में।
हाँ है कि नहीं? हमारे हमारे बीच में भी, हमारे बीच में भी ऐसा हो जाता है। हाँ तुम्हारे पास समय ही कहाँ है इसके बाद। एक्चुअली यही समझने का विषय है कि यदि <clears throat> हम भगवान की संतुष्टि में अपने जीवन को लगा दें तो सारा जगत संतुष्ट हो जाता है। जैसे हम कहते हैं ना कि पेड़ की जड़ में पानी डालते हैं तो अब श्रील प्रभुपाद ने क्या किया, आप देखिए पूरा संसार को संतुष्ट कर दिया, उन्होंने भगवान को ऐसे संतुष्ट किया। तो इस प्रकार से जब हम सबके जीवन का उद्देश्य भगवान की प्रसन्नता के लिए जीना हो जाएगा, न कि ये कि मेरे से किसने प्यार से बात करी, मेरे साथ क्या हुआ, तो आप देखेंगे सब कुछ अपने आप सही हो जाएगा। ये मन अपनी सही स्थिति में आ जाएगा। अभी ये मन बड़ा पैम्पर्ड है, जैसे कि एक पैम्पर्ड बच्चा होता है। पैम्पर्ड बच्चा के साथ क्या दिक्कत है कि जरा सा भी कोई उसको डांट दे, जरा सा भी कोई उसको बोल दे यहाँ लाओ, वो जोर जोर से धाड़े मार के रोता है, क्योंकि उसने कभी ऐसा देखा ही नहीं, हैज़ बीन पैम्पर्ड, है ना। उसी तरह से हम भी, हमने अपने मन को बहुत पैम्पर किया हुआ है। जबकि भक्ति सिद्धांत सरस्वती कहते थे कि इस मन को झाड़ू और <clears throat> चप्पल से मारने की आवश्यकता है, लेकिन हमने उसको बहुत पैम्पर किया है, इसलिए जरा सा भी कहीं कुछ होता है तो हम बड़े दुखी हो जाते हैं। हम्म? तो इसलिए कैसे इस मन को रखना चाहिए, हाँ, ये हम सुनते हैं। जब इसको भगवान की सेवा में लगा देंगे और अपने आप को दास मानेंगे और दास मानते हुए तरोर अपी सहिष्णुता का अपना प्रिंसिपल अपनाएंगे कि हर चीज़ को कैसे निम्न समझकर टॉलरेट कर देना है, तब हमारा मन जो है अच्छी अवस्था में रहेगा। फिर उसको खाने के लिए व्यंजन मिले या घास फूस मिले खुश रहेगा, फिर उसको सम्मान मिले या अपमान मिले खुश रहेगा। हम्म? तो ये हमारे सारे डिप्रेशन, सारे दुखों का हाँ, ये तरीका है। दुनिया में डिप्रेशन से निकाल के ने के लिए लोग क्या करते हैं, लोग कहते हैं you are good, you are best, don't forget you, you are the best, आपके अंदर ये खूबी है। तो कुछ कुछ देर तक उसको, उसके अंदर हवा भरी जाती है और वो फूलता चला जाता है और अपने सारे गम भूल जाता है। हम्म? क्योंकि ऐसा लोग कहते हैं कि उसकी कॉन्फिडेंस समाप्त हो गया है, उसके अंदर कॉन्फिडेंस डालने के लिए उसको उसकी बड़ाई कीजिए। तो बट वास्तविकता में ये, ये थोड़ी देर तक, क्योंकि एक्चुअली में वो ऐसा है नहीं, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है, गलतियां है ही उसके अंदर, आगे भी उसको डांट सुनती रहेगी, आगे भी लोग उसको नेग्लेक्ट करेंगे। तो ये जो तरीका है ये एक पेन किलर जैसा है जो कि आपको थोड़ी देर के लिए प्रसन्न चित्त कर सकता है, लेकिन वास्तविक प्रसन्नता, संतुष्टि तभी आती है जब अपने जीवन को भगवान की सेवा में लगा दें। तभी हम सारे आने वाले दुखों को झेल सकते हैं जीवन में, वरना हम नहीं झेल पाएंगे। इतने ज़िंदगी में इतनी सिचुएशंस ऐसे दुख आते हैं कि हम उसको झेल नहीं पाएंगे। अगर हम अपने आप को भगवान की सेवा में लगा दें, जीवन को पवित्रम एकदम बना लें, तो एक अपार संतुष्टि मिलेगी। फिर कोई भी मान अपमान, कोई व्यंजन बन रहा है, कुछ संतुष्टि रहेगी। जैसे कि यहाँ पर ये तीन तीन पर्सनैलिटीज हैं। एक तो सुप्रीम पर्सनैलिटी है, दो उनके बड़े अच्छे भक्त हैं जो कि लड़ाई कर रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं प्रेम पूर्वक सड़े हुए चावल को खाने के लिए। और कह रहे हैं कि भगवान कह रहे हैं कि मुझे कितना अनेक प्रकार के व्यंजन आपने सुना ही था हाँ, कितने अट्ठाईस प्रकार के आई बिलीव पालक ही खिला दिए, मतलब हरा साग। कितने आपने सुना अद्वैत आचार्य के घर में क्या क्या नहीं खाया। आज वो कह रहे हैं कि ये सड़ा हुआ चावल ऐसा तो कभी कुछ नहीं खाया, हम्म? जैसा रघुनाथ खा रहा है। तो ये सब हमारे मन की स्थिति के ऊपर है। क्या कहते हैं वो, मन चंगा तो कठौती में गंगा। <laughs> तो ये मन ही हमारा सबसे बड़ा शत्रु है, यही हमारा सबसे बड़ा मित्र है। किसी प्रकार से इस मन को संतुष्ट करना है तो जीवन बड़ा सुखी हो जाएगा। लेकिन क्या करें, ये मन हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये बहुत ही ताकतवर हो चुका है, क्योंकि इट हैज़ बीन पैम्पर्ड। इसको बहुत पैम्परिंग हुई है। You are the best, you are awesome, you are beautiful, your voice is excellent, you are academically best, sports में आप बहुत अच्छे हैं, आप मृदंग बहुत अच्छा बजाते हैं, आपके अंदर ये खूबी है, आपके अंदर वो खूबी है, आपके अंदर ये खूबी है। हाँ, और वैष्णव खास तौर पर, हाँ, वैष्णव तो क्या कहेंगे, मल में से भी खूबी निकाल लेते हैं। ये मल कितना अच्छा है, हाँ, इस मल के कारण मैं यहाँ पर जप करूँगा कोई आसपास नहीं आएगा, इसकी बदबू कितनी अच्छी है, क्योंकि इस बदबू के कारण कोई मेरे पास नहीं आएगा, डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो वैष्णव ऐसे हैं जो मल में से भी क्वालिटी निकाल लेते हैं। अब वो जब हमारे बारे में बोलते हैं तो हमें और अच्छा लगता है, हमारे अंदर ये खूबी है, क्योंकि वो तो देख ही लेते हैं। हाँ, तो ग्लोरिफिकेशन करने वाले के लिए तो बहुत अच्छा है, और सुनने वाले के लिए हाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, हाँ, क्योंकि वो मन को फॉल्सली पैम्पर्ड कर देता है कि I am this. और उसके बाद समस्या क्या है, क्योंकि आज ग्लोरिफिकेशन हो रही है, सब लोगों ने ग्लोरिफिकेशन की कैप पहन रखी है, हैट, सब लोग अभी अच्छा ही सोच रहे हैं, सब लोगों ने एक अच्छा चश्मा पहन लिया है, हरा वाला, सब हरा दिख रहा है, लेकिन अगले दिन लोग उस चश्मे को उतार देते हैं। ये समस्या है ना, क्या करें, लोग अगले दिन उस चश्मे को उतार देते हैं। आज थोड़ी है बर्थडे, हाँ, अब हम देखते हैं कि ये है वो है, वो उल्टा हो जाता है। हाँ, ग्लोरिफिकेशन के बाद, हम्म, तो तब आदमी उसको सहन नहीं कर पाता, हम्म, क्योंकि वो मान चुका था कि मैं ऐसा हूँ। अब जब उसको कुछ और सुनाई दिया तो उसको बिल्कुल सहन नहीं हुआ। हाँ, वो उसका घर जो है ताश के पत्तों की तरह गिर गया, चला गया डिप्रेशन में। हम्म, कोई मुझे प्यार नहीं करता है।
कोई मेरा नहीं है। अरे आपको प्यार करने वाले भगवान आपके हृदय में बैठे हैं सबसे पहले तो, जो आपके साथ अनंत काल से आ रहे हैं। उन्होंने प्यार नहीं करते तो वो गुरु देते क्या, तो वो शास्त्र देते क्या, तो वैष्णव देते क्या, हम्म, ये मिलता क्या, वो मिलता क्या, अगेन फिर हम भूल जाते हैं। तो ये सब मन का खेल है, ये समझने की बात है। जब तक हम इस मन को भगवान की सेवा में नहीं लगाएंगे, अपने आप को दास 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 अनुदास नहीं मानेंगे, तब तक ये इसी में डूबता रहेगा, मान अपमान वगैरह। हम्म? तो इसलिए यदि इस मन को हम भगवान के चरणों में लगाएंगे तो ये जो उसके जीवन में घटित हो रहा है उसमें भी आनंदित रहेगा, जैसे ये तीनों आनंदित हैं सड़ा हुआ चावल खा के। यही मत महाप्रभु नाना लीला करे, रघुनाथेर वैराग्य देखी संतोष अंतरे। और इस तरह चैतन्य महाप्रभु ने जगन्नाथपुरी में अनेक लीलाएं करी। वे रघुनाथ दास को संन्यास आश्रम में कठिन तपस्या करते देखकर अत्यंत संतुष्ट थे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, क्योंकि कई बार लोग कहते हैं ज्यादा हो रहा है, ऐसा कोई करता है क्या? ऐसे भी कांग्रीगेशन है जो कभी-कभी फ्राइडे में मूवी देखने भी जाती है। आपके यहाँ पर ऐसा क्यों है? हाँ, ऐसे भी कांग्रीगेशन है, क्या दिक्कत है अगर हम गोविंदास में खा रहे हैं तो? यही तो बताया प्रभुपाद ने, प्रसाद को गले तक खाओ, हम्म, क्या दिक्कत है? तो प्रचार करते हुए अलग-अलग टेक्निक्स अपनाई जाती हैं, लेकिन हम हर चीज़ की कमी निकाल के उसी को अपनाते रहते हैं। जैसे कि टैक्स बचाने वाला व्यक्ति ये देखता है कि गवर्नमेंट ने कहाँ पर लूप होल छोड़ा हुआ है, और वो वहीं से टैक्स, हाँ, इवेजन को टैक्स प्लानिंग का नाम दे देता है। Sorry for being technical, but कहने का मतलब है कि सरकार कुछ नियम बनाती है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, सरकार ने एक, हमें याद है, एक, एक योजना बनाई थी कि जिससे कि कई सारे लोगों को लोन मिलेगा, आ, नए उद्योगपति, छोटे-छोटे उद्योगपतियों को। इतने सारे दलाल बन गए कि उसमें कुछ कमियां निकाल निकाल के लोगों को खूब लोन दिलाया जो कि कभी वापस नहीं हुआ। तो पर्पस को डिफीट कर दिया, हाँ, उसके अंदर कुछ कमियां ढूंढ के। बट क्या इससे वो व्यक्ति प्रसन्न होगा जिसने वो पॉलिसी बनाई थी? तो उसी तरह से हम ध्यान रखिए, श्रील प्रभुपाद ने क्या कहा है, अपने जीवन में क्या किया, ये तो देखिए पहले। हम्म, कैसे जिए वो रघुनाथ दास, कैसे जिए? He is a millionaire, billionaire, कैसे जिए? और इससे हम बता रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु बड़े प्रसन्न हुए। हम्म, तो इसलिए बार बार बताते हैं कि चैतन्य महाप्रभु हो सकता है हमारा साधना स्कोर पंद्रह या सॉरी हंड्रेड परसेंट आ रहा हो, लेकिन क्या हम ऐसे सरल हृदय के हैं, ऐसे हम्बल हैं और ऐसा जीवन जी रहे हैं जिसमें हम भगवान की सेवा और भक्तों की सेवा के लिए कठिन, आ, अपने ऊपर कष्ट ले रहे हैं।
कंफर्ट जोन में नहीं जी रहे हैं, कष्ट ले रहे हैं। तब जो है इसको देखकर कठिन तपस्या करते देखकर, हमने नहीं सुना रघुनाथ दास हिमालय के ऊपर चोटी में माइनस फिफ्टी डिग्री में बैठ के उन्होंने कोई तपस्या करी? कौन सी तपस्या की बात कर रहे हैं? यही है भक्तमय तपस्या। सबसे बड़ी तपस्या तो यही है कि अपने आप को निम्न कैसे माना जाए, सबसे बड़ी तपस्या यही है। हम्म? कैसे अपमान में भी प्रसन्न चित्र आ जाए, कैसे ये रखा जाए मुझे कोई प्यार करने वाला नहीं है, मेरे से कोई बात करने वाला नहीं है। हम्म? कैसे हम जाके हाँ ये सब करना शुरू करें, ना कि दूसरों से एक्सपेक्ट करें। हम्म? यही तो सबसे बड़ी तपस्या है। अमानी, अमाननीय मान देना, अरे बाप रे, हाँ मतलब मेरा तो अपमान हो और मैं मान दूं, बड़ी अच्छी फिलोसफी है। यही इसी को देखकर, इसी कठिन तपस्या को देखकर चैतन्य महाप्रभु बड़े संतुष्ट हुए रघुनाथ गोस्वामी से। आपन उद्धारे रघुनाथ दास गौरांग स्तव कल्प वृक्षे करिया छिन्न प्रकाश। रघुनाथ दास ने गौरांग स्तव कल्प वृक्ष नामक अपनी कविता में अपने उद्धार का वर्णन किया है। महासंपद्यावादपि पतितमुदधृत्य कृपया स्वरूपे स्व स्वरूपे यः स्वय्य कुजनमपि मां न्यस्य मुदितः। उरौ गुंजाहारं प्रियमपि च गोवर्धनं गोवर्धनशिलां ददौ मे गौरांगौ हृदय उदयन माम मदयति। यद्यपि मैं पतित हूँ, अधम हूँ, किंतु चैतन्य महाप्रभु ने अपनी कृपा से महान भौतिक ऐश्वर्य की प्रज्वलित दावाग्नि से मुझे उबार लिया। संसार दावानल लीडलोक त्राणाय कारुण्य घना घनत्वम, यही सबसे बड़ी कृपा है गुरु की। क्या मिला मुझे? मुझे यहाँ पर क्या मिला? ये मिला कि आपको आग में आप जल रहे थे, हाँ, इससे बड़ा क्या परोपकार होगा है? कितना आग में जलता हुआ, देखिए भूखे को खाना खिलाना तो फिर भी आसान है, आपको थोड़ी नुकसान है। आग में जलते हुए there is a risk कि आपको भी आग लग जाए। आप कितना बड़ा कष्ट लेते हैं। प्रसाद बटाना तो बड़ा आसान काम है, लेकिन अग्नि में से जलते हुए को निकाल देना बहुत ही रिस्की है, बहुत ही मुश्किल काम है। तो इसलिए यहाँ बता रहे हैं कि मुझे प्रज्वलित ऐश्वर्य, भौतिक ऐश्वर्य की प्रज्वलित दावाग्नि से निकाल दिया, जबकि मैं क्या था? मैं बिल्कुल भी यूजलेस, मतलब आदमी सही नहीं था, मैं, मैं पतित था, मैं अधम था। ऐसे व्यक्ति को तो जल देने देते, जल जाता तो अच्छा था, लेकिन फिर भी मुझे निकाल दिया। हम्म? तो ये जो है महान कृपा उन पर उन्होंने मेरे पर करी, भौतिक ऐश्वर्य की प्रज्वलित दावाग्नि, यानी कि संसार में जिस तरह से हम लोग जी रहे थे, जो कि अपनी बड़ी सारी इच्छाओं को संजोए रखे थे। अब ये करेंगे, अब ये पहनेंगे, अब वहाँ पर घूमने जाएंगे, हाँ ये करेंगे, वो करेंगे, हुँ? विदेश में घूमेंगे, यूरोप में घूमेंगे, पैसा कमाएंगे, दोनों मिलके, पति पत्नी मिलके पैसा कमाएंगे, और बहुत सारी डिज़ायर्स, डिज़ायर्स, डिज़ायर्स। ये है भौतिक ऐश्वर्य की प्रज्वलित दावाग्नि। वो कहने इससे मुझे निकाल दिया। उन्होंने परम प्रसन्नतापूर्वक मुझे अपने निजी संगीत स्वरूप दामोदर को सौंप दिया। ये दूसरा कृपा करी कि मुझे किसी भक्त के अंडर में डाल दिया। ये दूसरी कृपा करी। <coughs> महाप्रभु ने मुझे अपने वक्ष स्थल पर पड़ी हुई गुंजा माला और गोवर्धन शिला दे दी। हाँ, या हमें भगवान का ऑल्टर दे दिया, हम सोचे तो। हाँ, कितनी अद्भुत चीज़ है ये ऑल्टर। एक घर के अंदर एक ऑल्टर आने से घर का माहौल बदल जाता है, सेंटर बदल जाता है, यदि बदल, अगर आप ऐसा सोचें तो। यदि उसको एक आला की तरह समझेंगे तो नहीं। हम्म? तो क्या ना, तो हमें ये दिया, कह रहे हैं कि मुझे गुंजा माला गोवर्धन शिला दी, यद्यपि ये वस्तु उन्हें अति प्रिय थी। ऐसे Sri Chaitanya Mahaprabhu मेरे हृदय के भीतर उदय होकर मुझे उन्मत्त बना देते हैं, ऐसा वो लिखते हैं। यही तक कहीं रघुनाथे मिलन, इहा ये न सुने पाए चैतन्य चरण। इस तरह मैंने Sri Chaitanya Mahaprabhu से Raghunatha das की भेंट का वर्णन किया है। जो कोई इस घटना के विषय में सुनता है वह Sri Chaitanya Mahaprabhu के चरण कमलों को प्राप्त करता है। जो कोई इसको सुनता है, यानी कि इसको अपने जीवन में डालने का प्रयास करता है, इससे प्रभावित होता है। देखिए, प्रभावित होना या ना होना ना हमारे ऊपर होता है। जैसे कि कई लोग मुझे मिलते हैं, कई लोग कहते हैं मेरे सामने आप किसी को भी ले आइए, किसी भी सेल्स पर्सन को ले आइए, हाँ, वो मुझे अपना प्रोडक्ट नहीं बेच सकता। हम जो अपना ढक्कन ही बंद कर लोगे दिमाग का तो कोई कैसे बेचेगा? बिकता तो उसी को है ना जो दिमाग, अच्छा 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 और क्या है, आज कोई फ़ोन करे, हाँ टाइम नहीं है तुम्हारे पास, सड़े गिले लोग सवेरे सवेरे आए थे पटक। अब कोई किसी की बात को सुनने से पहले ही पटकते, तो मैं नहीं कह रहा सुनना चाहिए एडवर्टीजमेंट्स में, लेकिन अगर दिमाग को ऐसा कर लोगे तो कौन आपके दिमाग को इन्फ्लुएंस कर सकता है उसके बाद। और आदमी लोग बड़े, बड़े लोग बड़े इससे वो होते हैं अपने आप को, मुझे कोई बेच के दिखाए, अब बेचने आने वाले को गाली गलौज करके लात मार के भगा दोगे तो कैसे बेचेगा कोई आपको? बिकेगा तो उसी को जो सुनने को तैयार हो जाएगा थोड़ा सा। ये बहुत बढ़िया लोन का ऑफर है, अच्छा क्या है इसमें, केवल चार परसेंट पे दे रहे हैं, अच्छा और क्या है इसमें, थोड़ी देर में वो प्रोडक्ट बिक जाएगा। ऐसा भौतिक संसार में ऐसा नहीं करना है, वहां तो सुनने से पहले ही मना कर देना है, नहीं तो मर जाएंगे।
लेकिन जो इस संसार में, हम यहाँ पे सुनने की बात है कि जो भी Raghunatha das Goswami इस कथा को सुनता है उस पर हम कह रहे हैं कि जब बंद ही कर लोगे दिमाग को तो कोई कैसे इन्फ्लुएंस करेगा। जब ओपन करोगे कि मुझे इन्फ्लुएंस होना है, I want to be influenced, बोलिए ना, कुछ तो बोलिए कि मैं इन्फ्लुएंस होना चाहता हूँ, कुछ भी बोलिए मैं हो जाऊंगा। तो जो ऐसे विचार लेके चलेगा वो उसका लाभ उठाता है। हम्म, जो अपनी इंटेलिजेंस के यहाँ पे रडार लगाता है, रडार, इंटेलिजेंस रडार घूम रहे हैं यहाँ। हाँ, कोई भी विचार जो मेरे विचारों से मैच नहीं करता उसको फड़ाक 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 फेंकते जा रहे हैं, तो हम कभी इन्फ्लुएंस नहीं हो पाएंगे, हमारे अंदर परिवर्तन नहीं हो पाएगा। पर तभी वजह दिमाग को खोल देंगे, तो यहाँ पर दिमाग को खोलना पड़ेगा, बीइंग वेरी, um, ओपन। जब हम आते हैं परंपरा में सुनते हैं तो दिमाग को एकदम खोल देना चाहिए, हाँ, कि मेरे सारे विचार आज से अभी जीरो हैं, जो आ रहा है उसको ग्रहण करना है, लेते जाना है, लेते जाना है, क्योंकि ये, हाँ, यही शास्त्र के विचार है, यही भगवान के विचार है। लेकिन इसमें अगर ये प्रोटेक्टिव लेयर लगा के रखेंगे, नहीं नहीं इतना नहीं, इतना नहीं करना है, ये नहीं करना है, नहीं ये नहीं करना है, नहीं इतना नहीं, नहीं हाँ ये बात अच्छी थी, इसको ले लेते हैं, इसको नहीं लेते हैं, इसको ले लेते हैं, तो क्या होगा? तो हम कभी भी इन्फ्लुएंस नहीं हो पाएंगे। हम, हम सोचेंगे देखो जी मुझे कोई इन्फ्लुएंस, अरे कोई पत्थर को इन्फ्लुएंस कर सकता है क्या? हाँ, भैंस के आगे बीन बजाए, भैंस खड़ी, हम, हम अब वो तो क्या क्वालिटी है भैंस की, देखो। हाँ, अरे क्वालिटी नहीं है, ये पत्थर है, जड़ बुद्धि है। जड़ बुद्धि को कोई कैसे इन्फ्लुएंस करे बताइए? हम्म? अब ये भी हमारे ऊपर है, कहाँ इन्फ्लुएंस होना है कहाँ नहीं होना है। भौतिक जगत में तो ट्राई भी नहीं करना है, ऐसा ट्राई भी मत कीजिए। मुझे जरा ये कोई, अ, दिखाइए कोई ऐसा सीन और मैं विचलित नहीं होऊंगा, देखता हूँ मैं आज मूवी देखता हूँ कोई, ऐसा नहीं करना है कि आप आज ट्राई करें कि यूट्यूब में कुछ देखता हूँ, देखता हूँ मेरे अंदर कितनी भक्ति बढ़ी है, हाँ क्या मेरे अंदर घृणा आती है उसको देख के, अरे मारे जाएंगे उसमें तो। वहाँ तो ट्राई भी नहीं करना है, वहाँ दिमाग को एकदम बंद कर, बंद करना है। यदा संहरति चाहम कुर्मा अंगानी सर्वशा, वहाँ तो खोल के अंदर घुस जाना है, शेल के अंदर घुस जाना है, और यहाँ पर आकर सारे अंगों को खोल देना है। या धूप है ना, कहते हैं धूप में एकदम से कपड़े वपड़े उतार के अगर आप कहो तो ही विटामिन डी बढ़िया मिलता है। हम्म, तो यहाँ पर दिमाग के कपड़े उतार देने हैं, तब क्या होगा? हाँ, अगर आप सोचेंगे नहीं ये तो बहुत ज़्यादा है, Raghunatha das ऐसा ऐसा थोड़ी कर सकते हैं, हम कैसा कर सकते हैं, अब ये आपने लगा लिया शेल, फिर कोई परिवर्तन नहीं आएगा। हमें लगेगा कि रघुनाथ गोस्वामी रूप सनातन श्रील प्रभुपाद ये हमारे आचार्य हैं, ऐसा ही अपने जीवन को बनाना है। ये नहीं कहना कि वो तो महान थे, वो तो महान थे, मैं उनका जैसा नहीं बन सकता। हाँ, तो आप क्या कर रहे हैं फिर यहाँ पर? झक मारने के लिए आए?
मैं पहले ही बोल दिया जब मैं उनके जैसा नहीं बन सकता। बेचारे कितने मेहनत कर रहे हैं, करी हमारे आचार्यों ने, ताकि हम बदले, हम कह रहे हैं हम नहीं बदल सकते। हुँ? इसलिए बता रहे हैं कि जो इसको सुनेगा वो चैतन्य महाप्रभु के चरण कमलों पर जो इस प्रकार सुनेगा। श्री रघुनाथ श्री रूप रघुनाथ पदे यार आश, चैतन्य चरितामृत कहे कृष्णदास। और श्री रूप और रघुनाथ के चरण कमलों की वंदना करते हुए तथा उनकी कृपा की कामना करते हुए उनके चरण चिन्हों पर चलकर हम्म, मैं कृष्णदास Sri Chaitanya Charitamrita का वर्णन कर रहा हूँ। तो हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम चरण चिन्हों पर चलें। और इस प्रकार चैतन्य चरितामृत के अंत लीला के श्री चैतन्य महाप्रभु से रघुनाथ दास की गोस्वामी की भेंट नामक छठे अध्याय का भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुआ। और हम बढ़ते हैं सातवें अध्याय की तरफ, जिसका शीर्षक है श्री चैतन्य महाप्रभु एवं वल्लभ भट्ट की भेंट। ये कथा भी बहुत कुछ सिखाने वाली है। चैतन्य चरितामृत इतनी कथाओं से भरी पड़ी है कि मतलब इतनी कथाएं भागवत में नहीं मिलेंगी आपको। इतनी छोटी छोटी कथाएं और ऐसी कथाएं जो एकदम जीवन के प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स पे होती हैं। तो इसको हम बार बार भी सुने तो भी कम है। तो पहला श्लोक अध्याय सातवां, चैतन्य चरणाम भोज मकरंद लिहो भजे, ये शाम प्रसाद मात्रेण पाम रोप्य मरो भवेत। मैं श्री चैतन्य महाप्रभु के भक्तों को सादर नमस्कार करता हूँ। महाप्रभु के चरण कमलों से मधु को चाटने में लगे भक्तों की अहेतु की कृपा से ही एक पतित आत्मा तक सदा के लिए मुक्त हो जाता है। इसलिए मैं भक्तों को सादर नमस्कार करता हूँ पहले, हाँ, क्योंकि उन्हीं से क्या है, पतित आत्मा तक भी मुक्त हो जाती है। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद, जय अद्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। तो इसलिए चैतन्य महाप्रभु की जय हो, नित्यानंद प्रभु की जय हो, अद्वैत चंद्र की जय हो और चैतन्य महाप्रभु के सारे भक्तों की जय हो। वृषांतरे यत गौड़ेर भक्त गण आइला, पूर्ववत महाप्रभु सबारे मिलीला। अगले वर्ष बंगाल के सारे भक्त चैतन्य महाप्रभु से भेंट करने गए। अगले वर्ष फिर गए कह लीजिए, और महाप्रभु पहले की तरह उनसे सबसे मिले। एई मत विलास प्रभु भक्त गण लैया, हे न काले वल्लभ भट्ट मिलिला आसिया। इस तरह श्री चैतन्य महाप्रभु अपने भक्तों के साथ अपनी लीलाएं करते रहे। तब एक विद्वान पंडित जिनका नाम वल्लभ भट्ट था, महाप्रभु से मिलने जगन्नाथपुरी गए। प्रभुपाद बता रहे हैं कि वल्लभ भट्ट के वर्णन हेतु मध्य लीला के अध्याय 19 के श्लोक 61 को देखें।
आसिया वंदिल भट्ट प्रभुर चरणे, प्रभु भागवत बुधे केला आलिंगने। जब वल्लभ भट्ट आए तो उन्होंने महाप्रभु के चरण कमलों में नमस्कार किया। हम्म? महाप्रभु ने उन्हें महान भक्त के रूप में स्वीकार करते हुए उनका आलिंगन किया। तो भक्तों के साथ ही आए थे। हम्म? और यही है, जब कोई मिलेगा तो उससे एकदम से प्रणाम करे, खासतौर पे प्रणाम करने से एकदम से हम हृदय को जीत लेते हैं, क्योंकि अपने को निम्न स्थापित कर देते हैं वहाँ पर। हम्म? तो इस प्रकार जब वो मिले तो महाप्रभु उनसे बड़े प्रेम से मिले और जैसे कि वो अपने भक्तों से मिलते थे, मिलते, मिले, बहुत सारे भक्तों से मिलते थे एक एक से पर्सनली वो मिला करते थे, तो इनसे भी वो मिले। और हम्म, आसिया वंदिल भट्ट प्रभुर चरण, प्रभु भागवत बुधय कैलालिंगने। जब वल्लभ भट्ट आए तो उन्होंने महाप्रभु के चरण कमलों में नमस्कार किया और महाप्रभु ने उनका आलिंगन किया। मान्य करी प्रभु तारे निकटे वसाइला, विनय करिया भट्ट कहिते लागिला। Sri Chaitanya Mahaprabhu ने वल्लभ भट्ट को अत्यंत सम्मान पूर्वक अपने निकट बैठा लिया और तब वल्लभ भट्ट अत्यंत विनय पूर्वक कहने लगे, बहुदिन मनोरथ तोमा देखी बारे, जगन्नाथ पूर्ण कैला देखी लो तुम्हारे। हे प्रभु, मैं बहुत समय से आपका दर्शन करना चाह रहा था, अब भगवान जगन्नाथ ने मेरी ये इच्छा पूरी कर दी है, इसलिए मैं आपका दर्शन कर पा रहा हूँ। अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी बातें हो रही है। तुम्हारा दर्शन ये पाई से ही भाग्यवान, तोमा के देखिए ये न साक्षात भगवान। जो आपका दर्शन पाता है वह सचमुच भाग्यशाली है, क्योंकि वह, क्योंकि आप साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं। हम्म, ऐसा लगता है कि ये जानते हैं कि ये भगवान ही है। तुम्हारे ये स्मरण, स्मरण करे सेहा या पवित्र, दर्शन पवित्र हबे इथे की विचित्र। क्योंकि जो कोई आपका स्मरण करता है वह पवित्र हो जाता है, इसलिए इसमें कौन सा आश्चर्य है कि आपका दर्शन करने पर कोई पवित्र हो जाए। हम्म? येषां संस्मरणात् पुंसः सद्य शुध्यन्ति वै गृहा, किं पुनर्दर्शन स्पर्श पाद शौचासनादि भी। महापुरुषों का स्मरण करने मात्र से सारा घर पवित्र हो जाता है, तो फिर उनका प्रत्यक्ष दर्शन करने, उनके चरण कमलों का स्पर्श करने, उनका पाद प्रक्षालन करने या उन्हें आसन देने के विषय में क्या कहा जाए। हम्म? यानी कि ऐसा करना चाहिए। महाप्रभु, महापुरुष, अ, घर में आए तो घर तो पवित्र होता है, लेकिन उसके बाद क्या करना है, उनके, अ, मतलब बेसिकली उनका आदर सत्कार करना है, उनको बैठना है, तो इससे हमारा हृदय भी पवित्र हो जाता है। कली कालेर धर्म कृष्ण नाम संकीर्तन, कृष्ण शक्ति बिना नहे तार परिवर्तन। कलयुग में मूलभूत धार्मिक प्रणाली कृष्ण के पवित्र नाम का कीर्तन करने की है। हम ये बड़े विद्वान पंडित थे, जैसा हमने सुना। अभी विद्वान पंडित सार बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं कि कलयुग में मुख्य धार्मिक प्रणाली क्या है, भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन करना।
कृष्ण द्वारा शक्ति प्राप्त किए बिना संकीर्तन आंदोलन का प्रसार कोई नहीं कर सकता है। हुँ? तो यानी कि कृष्ण की शक्ति के बिना प्रचार, इसका मतलब दो मतलब है। इसका मतलब एक तो ये है कि यदि प्रचार हो पा रहा है तो मैं नहीं कर रहा हूँ, कृष्ण की कृपा है। दूसरा कि यदि कोई प्रचार कर पा रहा है तो कृष्ण की उसके ऊपर कृपा है, हम्म? तभी ये हो पा रहा है। तो इस तरह से हम प्रचार जो जितना हमारे सारे, हमारे तो सारे ही भक्त प्रचार करते हैं इस मिशन के अंदर। हम्म? तो जो प्रचार कर पा रहा है, लोगों को जोड़ पा रहा है, इसका मतलब उसके ऊपर कृष्ण की कृपा है, वरना कैसे जोड़ पाता हूँ, कैसे लोगों के हृदय को परिवर्तित करता। ताहा प्रवर्ताइला तुमी एत प्रमाण, कृष्ण शक्ति घर तुमी इथे नहीं आन। आपने कृष्ण भावनामृत आंदोलन को प्रसारित किया है, इसलिए स्पष्ट है कि आप कृष्ण द्वारा शक्ति प्राप्त हैं, इसमें कोई संदेह नहीं। हाँ, अब वास्तव में तो वो स्वयं ही भगवान है, तो जब स्वयं ही भगवान है तो कृष्ण द्वारा प्राप्ति है ना, स्वयं ही कृष्ण है। राधा कृष्ण नहीं अन्य, श्री कृष्ण चैतन्य, और कोई नहीं है, स्वयं राधा कृष्ण ही है, तो उनको तो क्या शक्ति प्राप्त होगी, वही कृष्ण हिमसेल्फ। तो माधवाचार्य जो है नारायण संहिता में लिखते हैं कि द्वापर युग में पंचरात्रिक विधि से पूजा करके कृष्ण या विष्णु को संतुष्ट किया जा सकता है, किंतु कलयुग में केवल नाम कीर्तन द्वारा पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हरि को तुष्ट किया जा सकता है, पूजा किया जा सकता है। हुँ? इसलिए जैसे कि सारी की पूजा पाठ दिन में कौन, कौन कब करता है व्यक्ति, सारा संसार, इवन कर्मी लोग भी ऑफिस में जाने से पहले अपनी पूजा पाठ करते हैं। ऐसा कोई देखा आपने? चाहे वो कर्मी क्यों ना हो, दुर्गा जी की जिसकी भी पूजा करता हो, सभी कोशिश करते हैं कि सवेरे नहा धो के पूजा कर लें और फिर ऑफिस जाएं। हुँ? हमारी पूजा की विधि, कलयुग की पूजा विधि नाम संकीर्तन है, तो फिर नाम संकीर्तन रात तक क्यों पेंडिंग होना चाहिए? क्योंकि ये तो पूजा, यही तो पूजा की विधि है। अगर ये पूजा की विधि है तो सवेरे ही खत्म हो जाना चाहिए। दिन के प्रारंभ होने से पहले क्या ये समाप्त नहीं हो जानी चाहिए? तभी तो हम पूरा दिन भगवान की भक्ति में लगेंगे। अगर ये रात तक खींच रहा है तो ये कौन सी पूजा की प्रणाली बना ली हमने? हाँ, वो तो एडिशनल पूजा कर सकते हो आप। कोई कहे जी रात को भी तो लोग हनुमान जी के मंदिर में जाते हैं, हाँ जाते होंगे, लेकिन पहले वो जरूर सवेरे अपना हनुमान चालीसा वो सब पढ़ के जाते हैं। आप कहोगे जी उसमें पाँच मिनट लगते हैं, हमें दो घंटे लगते हैं। अब क्या करें, लेकिन पद्धति तो यही बनाई गई है, गुरु के द्वारा यही मिला है, यही उद्धार का तरीका है। हाँ, तो अपना कोई तरीका कैसे बना सकते हैं हम? इसलिए हमें सोचना चाहिए। नींद नहीं खुलती है, थकान महसूस होती है, तो हम अपनी दिनचर्या को देखें। दिनचर्या में थकान कई बार कारणों से हो सकती है। हमने ज़्यादा ज़्यादा फैला रखा है, ज़्यादा काम ले रखा है, हम सो नहीं पा रहे हैं टाइम से, थकान ज़्यादा हो रही है, या हम बहुत ज़्यादा फालतू की चिंताओं में अपने दिमाग को सड़ा के रखते हैं, जिसके कारण हमेशा हम थके से रहते हैं, मोरोस रहते हैं, तो सवेरे जल्दी नहीं उठा जाता है, ताजगी नहीं आती है उठ के सवेरे, डलनेस महसूस होती है, इसी कारण से महसूस होती है। जब हम सवेरे उठें तो सोचना चाहिए, ओ it's a new day, हाँ, there is fresh energy, body के अंदर एक फ्रेश एनर्जी है, किस लिए? नाम जपने के लिए।
हम्म? अब वो फ्रेश एनर्जी में अगर आपने बहुत सारा खा लिया सवेरे सवेरे ही तो सब बेकार हो गया, अब शरीर लग जाएगा उसको पचाने में। इसलिए कहते हैं ना कि सवेरे हम कैसे लाइट ही खाते हैं, ब्रेकफास्ट कहते हैं ना उसको, इसका नाम भी पड़ा उसका ब्रेकफास्ट, क्योंकि समय भी कम है, बहुत सारे व्यंजन बनाने में लग गए सवेरे सवेरे, तो अभी एनर्जी फुल थी, तो इस वक्त अगर हम भक्तिमय कार्य कर जाएं, निपटा दें, हाँ, अपनी चेतना को एकदम शुद्ध बना लें, उसके बाद पूरा दिन बढ़िया रहता है। इसलिए पूजा करने की जो विधि है वो कलयुग में हरिनाम है, ये हम सबको पता है। बट क्वेश्चन ये है कि ये हमारी कैसी पूजा है, हाँ, जो ख़त्म नहीं हो रही है, ये हमारी कैसी पूजा है जो भौतिक कर्मियों की तरह चलते फिरते हो रही है। आप कहेंगे जी स्मरण न काला, हम्म, इसको स्मरण करने का कोई काल ही नहीं है, कोई समय थोड़ी है, ऐसे शिष्टाष्टकम में हमने सुना है। हाँ, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप अपने जो नियम है उसको इस तरह प्रकार से आपके जो प्रण हैं अपने गुरु के प्रति, सिंपल चीज़ है कि आप फ्रेश हैं, दिन भी फ्रेश है, सब कुछ फ्रेश है, तो तभी तो ये करने का आनंद है। बाद में तो आप और ज़्यादा जपते हैं, एज ए एक्स्ट्रा मतलब कमिटमेंट कह सकते हैं। तो इसलिए बता रहे हैं कि कलयुग में जब यही हमारा मुख्य तरीका है, हाँ, तो इसको कैसे किया जाना चाहिए हमें सोचना चाहिए। क्या मेरा जप अच्छा हो रहा है या ऐसे ही निकल रहा है बहुत सारे विचार, क्योंकि दिन में दिमाग में विचारों का ट्रैफिक बढ़ जाता है। हुँ? तो हमारे इसलिए इसलिए इतना जोर दिया गया है कि हम कैसे मॉर्निंग में ही अपनी जप को समाप्त कर पाएँ, खासतौर पे जप को। हाँ, अगर आपकी आरती वगैरह के चक्कर में आप जप ही समाप्त नहीं कर पा रहे तो भी हमें विचार करना चाहिए कि क्या मुझे फिर इतनी एक्सटेंसिव आरतियाँ करनी चाहिए, जबकि कलयुग का मुख्य प्रोसेस नाम संकीर्तन है। हुँ? तो अगर आपको आरतियों से ही बहुत ज़्यादा है तो फिर आप उठिए दो बजे तीन बजे जो भी है। अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं practically because it is not possible, अगर तो आपको देखना पड़ेगा कैसे मैं नाम पर अधिक फोकस कर पाऊँ, और बाकी चीज़ों को कम नहीं प्रभु जी, आरती कम नहीं, आरती नहीं प्रभु जी, हाँ, बहुत आनंद आता है उसमें तो सवेरे उसमें, लेकिन कितना टाइम लग जाता है, चालीस पैंतालीस मिनट लग जाते हैं, बहुत चीज़ें करते हैं। तो ये सोचना चाहिए, बार बार बताया कि मुख्य क्या है, क्या मुख्य है, तो ये सब सोच के चलना पड़ेगा हमारा। अगर आपके पास समय है तो बहुत बढ़िया है, तब तो करना ही चाहिए। भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर बताते हैं कि कृष्ण के हेतु की कृपा से आविष्ट हुए बिना कोई जगत गुरु नहीं बन सकता, केवल मानसिक कल्पना से कोई आचार्य नहीं बन सकता। वास्तविक आचार्य विश्व भर में भगवान के नाम का प्रचार करके हर व्यक्ति को कृष्ण की भेंट देता है और इस तरह नाम कीर्तन करके शुद्ध होकर बद्ध जीव संसार की प्रज्वलित अग्नि से बच जाते हैं। इस तरह का आध्यात्मिक लाभ आकाश में चंद्रमा के समान वर्धित होकर पूर्ण होता है। वास्तविक आचार्य को कृष्ण कृपा का अवतार मानना चाहिए। निसंदेह वह स्वयं कृष्ण का आलिंगन किए रहता है और इसलिए वह सभी वर्णों तथा सभी आश्रमों का गुरु होता है। क्योंकि वह सबसे बड़ा भक्त माना जाता है, जाना चाहिए, इसलिए वह परमहंस ठाकुर कहलाता है। ठाकुर उपाधि परमहंस को प्रदान की जाती है। इसलिए जो आचार्य की भूमिका निभाता है, अर्थात कृष्ण के नाम तथा यश का विस्तार करके कृष्ण को सीधे प्रस्तुत करता है, वह परमहंस ठाकुर भी कहलाता है।
हम्म? तो इस प्रकार से आचार्य कौन है, गुरु कौन है? जो कृष्ण को उनके नाम के माध्यम से प्रस्तुत करे, हम्म? और हर किसी को कृष्ण प्रदान करे ताकि हर व्यक्ति इस जंजाल से छूट पाए। तो ये बातें बोल रहे हैं वल्लभ, हम्म? वल्लभ, श्री वल्लभ, जो बाद में और नामों से जाने जाएंगे, तो वो ये बात बोल रहे हैं तो ऐसा लगता है कि वो जानकार है, हम्म? जानकार है, इन चीज़ों को समझते हैं। तो अब क्या इनके बीच में बातचीत होती है, क्योंकि बहुत कुछ इससे सीखने का हमें मिलेगा अभी, तो वो हम ध्यान से सुनेंगे अगले प्रवचन में। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की जय, Sri Chaitanya Charitamrita की जय, श्री कृष्णदास कविराज की जय।